Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 26 जनवरी का most important current affair discuss करेंगे। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, साथ साथ में आप daily current अफेयर का PDF हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर शुरू करेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस के अवसर पर हाल ही में किस स्थान पर नेताजी बस टर्मिनल की आधारशिला रखी गई? ओडिशा के कटक में। और इसकी आधारशिला रखें ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट से संबंधित किस नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? Union budget. ध्यान रखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन लगातार तीसरी बार बजट पेश करेंगी 1 फरवरी 2021 को। क्वांटम एडवाइजर्स लिमिटेड के नए सीईओ कौन बने हैं? पीयूष ठक्कर बने हैं। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्रालय ने राजमार्ग और संरचना के विकास के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास के लिए किसके साथ समझौता किया है? आईआईटी रुड़की के साथ। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड और किस कंपनी ने भारत में स्टार स्ट्रेक वायु रक्षा प्रणाली विकसित करने के लिए एक समझौता किया है? थेल्स ने। हाल ही में किस बैंक ने इंस्टा एफएक्स नामक ऐप लॉन्च किया है? आईसीआईसीआई बैंक ने। हाल ही में डॉक्टर वी शांता का निधन हो गया। किस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए भारत सरकार ने उन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया था? ये बहुत ही प्रसिद्ध कैंसर चिकित्सक थी डॉक्टर वी शांता, इनका निधन हो गया है। ये तमिलनाडु की थी। संयुक्त राष्ट्र की हालिया रिपोर्ट के अनुसार 2020 में किस देश के प्रवासी दुनिया में सबसे अधिक हैं? भारत के। योवेरी मुसेवेनी किस देश के लगातार छठी बार राष्ट्रपति बने हैं? युगांडा के। युगांडा अफ्रीकी देश है। जेल पर्यटन शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो ये है महाराष्ट्र। अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, वर्ष 2021 के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार बाल शक्ति पुरस्कार से कितने बच्चों को सम्मानित किया गया है? इस बार कुल 32 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। भारत का चौथा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार होता है पद्मश्री। उस पुरस्कार के बाद जस्ट इसी का नंबर आता है और ये जो है सर्वोच्च बाल पुरस्कार होता है जो कि 18 साल से कम आयु के बच्चों को दिया जाता है। इस बार कुल 32 बच्चों को ये पुरस्कार दिया गया है। किन किन क्षेत्रों में ये पुरस्कार दिए जाते हैं? कला और संस्कृति, तो इस बार इस क्षेत्र में 7 बच्चों को, नवाचार के क्षेत्र में 9 बच्चों को, शैक्षिक उपलब्धियों के लिए 5 बच्चों को, खेल के क्षेत्र में 7 बच्चों को, बहादुरी के लिए 3 और समाज सेवा के लिए 1 बच्चा को ये पुरस्कार दिया गया है। और ये पहली बार है जब राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जीतने वाले बच्चे जो हैं गणतंत्र दिवस परेड में हिस्सा नहीं लेंगे। इसके पहले ऐसा नहीं होता था, जो भी बच्चे ये पुरस्कार जीतते थे गणतंत्र दिवस के परेड में हिस्सा लेते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो रहा है।
और ये पुरस्कार जो है भारत का सर्वोच्च नागरिक बाल पुरस्कार है, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है भारत रत्न, और ये सर्वोच्च नागरिक बाल पुरस्कार है। इस पुरस्कार की शुरुआत केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी और इस पुरस्कार के तहत एक लाख रुपए की इनामी राशि दी जाती है। और ये पुरस्कार जो है भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में प्रदान करते हैं। कुल बत्तीस बच्चों को ये पुरस्कार दिया गया है, सबका लिस्ट बना दिया हूँ। तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे नहीं, PDF में मौजूद है, PDF को डाउनलोड कर लीजिए और एक बार अच्छे से आप सभी लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सीमा सुरक्षा बल द्वारा घने कोहरे के कारण घुसपैठ की घटनाओं की जांच करने के उद्देश्य से शुरू किए गए अभियान का क्या नाम है? तो सीमा सुरक्षा बल ने इसके लिए एक अभियान लॉन्च किया है, इसका नाम है ऑपरेशन सर्द हवा। ऑप्शन सी सही उत्तर है। तो ये अभियान जो है राजस्थान की पश्चिमी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य राजस्थान के जैसलमेर में सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा बढ़ाना है। और ये अभियान गणतंत्र दिवस को ध्यान में रखते हुए इक्कीस जनवरी से सत्ताईस जनवरी तक के लिए शुरू किया गया है, यानी लगभग सिर्फ एक हफ्ता के लिए ही ये अभियान चलाया जा रहा है राजस्थान में। बीएसएफ की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। एक दिसंबर दो हज़ार बीस को बीएसएफ का पचपनवां स्थापना दिवस मनाया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। महानिदेशक हैं राकेश अस्थाना। बीएसएफ का मोट्टो है जीवन पर्यंत कर्तव्य, यानी ड्यूटी अनटू डेथ। बीएसएफ केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। जो भी अर्धसैनिक बल होते हैं वे सभी गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करते हैं। किस देश के प्रधानमंत्री खुरलसुख उखना ने हाल ही में अपने पूरे मंत्रिमंडल के साथ इस्तीफा दे दिया है? कुछ दिन पहले ही मैंने आप सभी को बताया था कि नीदरलैंड के प्रधानमंत्री थे मार्क रुट्टे, उन्होंने अपने पूरे मंत्रिमंडल के साथ इस्तीफा दे दिया था। अब जो है एक और देश में ऐसी घटना हुई है मंगोलिया में। तो मंगोलिया के प्रधानमंत्री हैं खुरलसुख उखना, इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है अपने पूरे मंत्रिमंडल के साथ। तो कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए सरकार के प्रबंधन पर लगातार आरोप लग रहे थे और भारी विरोध प्रदर्शन भी हो रहा था। इसी के दबाव में जाकर इन्होंने इस्तीफा दिया है। तो बावन वर्षीय उखना ने चार अक्टूबर दो हज़ार सत्रह से इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक जो है मंगोलिया के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। किस पार्टी से हैं? मंगोलियाई पीपुल्स पार्टी से हैं। बता दें कि मंगोलिया जो देश है ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड कंट्री है और दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड कंट्री है कजाकिस्तान। मंगोलिया की राजधानी है उलान बटार। यहाँ के राष्ट्रपति हैं कल्टा मागिनी बटुलका। संसद का नाम है स्टेट ग्रेट खुराल और मुद्रा चलती है टोगरोग।
अगला क्वेश्चन है, 25 जनवरी 2021 को कौन सा राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया? तो इस बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस का ग्यारहवां संस्करण था। कब मनाया गया? 25 जनवरी को। हर साल 25 जनवरी को ही ये दिवस मनाया जाता है। इसी दिन ये दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी। ठीक है, पहली बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया था 2011 में, इस बार का ग्यारहवां संस्करण है। अच्छा, 25 जनवरी को एक और दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस। और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2021 का विषय है देखो अपना देश, इसे याद रखिएगा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में। इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में इसके मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। ये भारत के तेईसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में दो आयुक्त भी होते हैं, निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार और सुशील चंद्र हैं वर्तमान में। ध्यान रखिए, एक जीके का क्वेश्चन बनता है, स्वतंत्र भारत के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। चलिए अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन की ताजा रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका को पीछे छोड़कर कौन सा देश प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई में दुनिया का शीर्ष देश बन गया है? तो एफडीआई में चीन ने अमेरिका को पछाड़ दिया है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। हाल ही में ये रिपोर्ट जारी करके बताया है संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन ने। इस रिपोर्ट के बारे में विस्तार से जानेंगे, सबको लिख दिया हूँ, अच्छे से पढ़ लीजिए। इस रिपोर्ट के मुताबिक चीन में 2020 में एक अरब डॉलर यानी एक बिलियन डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हुआ, जबकि अमेरिका में 134 बिलियन डॉलर। हमेशा अमेरिका आगे रहता था, लेकिन इस बार जो है चीन ने पीछे कर दिया है। और ये रिपोर्ट 2020 के लिए जारी किया गया है। और यूएनसीटीएडी ने जो रिपोर्ट जारी किया है इसका नाम है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ट्रेंड्स मॉनिटर। इस रिपोर्ट की और भी कुछ खास बातें हैं। महामारी के कारण वैश्विक विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में साल 2020 में 42 प्रतिशत की भारी गिरावट दर्ज की गई और ये नीचे गिरकर चला गया आठ सौ उनसठ बिलियन डॉलर। इससे पहले वैश्विक विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में इतनी भारी गिरावट 1990 में देखी गई थी और इस बार जो है कोरोना महामारी के कारण इस तरह की गिरावट देखी गई है। 2020 में भारत में आने वाले, इस रिपोर्ट में अब भारत के बारे में जान लेते हैं। 2020 में भारत में आने वाले प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में तेरह फीसदी की बढ़ोतरी हुई थी। बहुत सारे देश जो है, बड़े-बड़े देशों में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश घटा था, लेकिन भारत में महामारी के दौरान जो है एफडीआई में वृद्धि हुई थी। कितना प्रतिशत? तेरह प्रतिशत, और ये बढ़कर चला गया संतावन अरब डॉलर। तो भारत को वर्ष 2019 में इक्यावन अरब डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त हुआ था। अब बात करते हैं यूएनसीटीएडी के बारे में। इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है United Nations Conference on Trade and Development. इसकी स्थापना हुई थी 30 दिसंबर 1964 को। मुख्यालय जिनेवा में है। वर्तमान में महासचिव हैं मुखीसा कितुई।
जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री को 2021 के पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो पद्म पुरस्कार की घोषणा की जा चुकी है, बहुत सारे लोगों को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो ये बहुत ही लंबा चौड़ा टॉपिक है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस टॉपिक पर एक स्पेशल वीडियो बनाऊँ जो कि हमारा न्यू चैनल है एग्जाम लाइफ, उस पर आएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक है, आप उस चैनल से जुड़ सकते हैं ताकि वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो 2021 के पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित सम्मानित हुए हैं शिंजो आबे। ये जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, कुछ दिन पहले ही पद से हटे हैं। इनकी जगह पर योशिहिदे सुगा जो हैं जापान के न्यू प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। बता दें कि इस बार पद्म पुरस्कार में कुल सात लोगों को पद्म विभूषण, दस लोगों को पद्म भूषण और 102 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। इसमें एक ट्रांसजेंडर भी है। ठीक है, जापान की बात करें तो इसके कैपिटल है टोक्यो, सम्राट है नारुहितो, प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा, संसद का नाम है डाइट यानी नेशनल डाइट और मुद्रा चलती है येन। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2021 के लिए सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया है डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को व्यक्तिगत श्रेणी में। ऑप्शन सी सही उत्तर है। हर साल ये पुरस्कार व्यक्तिगत श्रेणी में और संस्थागत श्रेणी में दिया जाता है। तो इस बार व्यक्तिगत श्रेणी के विजेता बने हैं डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी। तो डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को आपदाओं पर वैज्ञानिक अध्ययन की शुरुआत करने और आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। वहीं संस्थागत श्रेणी में ये पुरस्कार दिया गया है सतत पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी विकास सोसाइटी को यानी सीड्स को। संस्थागत श्रेणी में इक्यावन लाख रुपए की इनामी राशि और एक प्रमाण पत्र दिए जाते हैं। वहीं व्यक्तिगत श्रेणी में पाँच लाख रुपए की इनामी राशि और एक प्रमाण पत्र दिए जाते हैं। इस पुरस्कार की स्थापना 2019 में ही की गई थी, यानी इस बार इस पुरस्कार का ये तीसरा संस्करण है। ठीक है, तो एक वर्ष में ये पुरस्कार जो है अधिक से अधिक तीन संस्थान और एक व्यक्ति को दिया जा सकता है। पिछले साल ये पुरस्कार किसे मिला था वो भी याद रखिएगा। Disaster mitigation and management centre Uttarakhand को संस्थागत श्रेणी में और व्यक्तिगत श्रेणी में कुमार मन्नान सिंह को यह पुरस्कार दिया गया था 2020 में। 24 जनवरी को अपने इकहत्तरवें स्थापना दिवस के अवसर पर किस राज्य ने उद्यम सारथी ऐप लॉन्च किया है? तो 24 जनवरी 2021 को उत्तर प्रदेश ने अपना इकहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया। इसी दिवस के अवसर पर वहां की सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया, इसका नाम है उद्यम सारथी। तो इस ऐप को वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत लॉन्च किया गया है और इस ऐप में राज्य और केंद्र सरकारों सहित विभिन्न विभागों और क्षेत्रों में व्यापार के अवसरों के बारे में डेटा उपलब्ध होगी। उद्यम सारथी एप्लीकेशन लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने।
बता दें कि इस बार इसने अपना इकहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया है। उसका विषय था आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश का सम्मान, महिला युवा किसानों सभी का विकास। इंग्लिश में respect for self reliant Uttar Pradesh, women young farmers development of all. Uttar Pradesh की बात करें तो आठ राज्यों से इसकी सीमा लगती है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और एक कंट्री नेपाल से ये अपनी सीमा शेयर करता है। तो गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को। जिलों की संख्या 75 है। भारत में सबसे अधिक जिले उत्तर प्रदेश में हैं। राजधानी लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्य न्यायाधीश हैं संजय यादव। उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट कहाँ पर है? प्रयागराज में है, इलाहाबाद हाई कोर्ट है ये। लोकसभा सीट 80, राज्यसभा सीट 31, विधानसभा सीट कुल 404 है। एक सीट पर राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। विधान परिषद सीट की संख्या 100 है। तो भारत में सबसे अधिक ये सीटें जो हैं उत्तर प्रदेश में ही हैं। राजकीय पशु बारहसिंगा, राजकीय पक्षी सारस, राजकीय पेड़ अशोक, राजकीय फूल पलाश, राजकीय फल आम, राजकीय मिठाई जलेबी, रासलीला झूला, कजरी जद्दा, चाचरी नौटंकी जैता यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। दुधवा नेशनल पार्क है यहाँ पर, इसे टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया है। अमानगढ़ टाइगर रिजर्व तथा पीलीभीत टाइगर रिजर्व ये भी उत्तर प्रदेश में है। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य, हस्तिनापुर अभयारण्य, रानीपुर वन्यजीव अभयारण्य ये भी यूपी में है। रिहंद डैम गोविंद वल्लभ पंत सागर पर है। माता टीला डैम जो है ये बेतवा नदी पर है। और गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम सागर है। 26 जनवरी 2021 को एक ही रॉकेट पर कितने उपग्रहों को एक साथ लॉन्च करके स्पेस एक्स ने नया रिकॉर्ड बनाया है? तो स्पेस एक्स जो है ये अमेरिका की प्राइवेट अंतरिक्ष एजेंसी है। इसने हाल ही में एक रिकॉर्ड बनाया है। एक साथ एक ही रॉकेट के माध्यम से इसने 143 उपग्रहों को लॉन्च किया है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। स्पेस एक्स का फाल्कन 9 रॉकेट है, इसी रॉकेट के माध्यम से इन उपग्रहों को लॉन्च किया गया। बता दें इसके पहले ये रिकॉर्ड भारत भारत के नाम था। इसरो ने फरवरी 2017 में एक साथ एक ही रॉकेट से 104 उपग्रहों को लॉन्च किया था और ये भारत का नाम रिकॉर्ड था जो कि स्पेस एक्स ने तोड़ दिया है। स्पेस एक्स का एक परियोजना है जिसे स्टारलिंक परियोजना कहा जाता है। इसी परियोजना के तहत स्पेस एक्स जो है बहुत सारे उपग्रहों को लॉन्च कर रहा है लगातार। 12,000 वर्तमान समय में इसने लक्ष्य रखा है कि 12,000 संचार उपग्रहों को लॉन्च किया जाएगा स्टारलिंक परियोजना के तहत। और अगला भी प्लानिंग की जा रही है कि इसके अलावा 30,000 और संचार उपग्रहों को लॉन्च किया जाएगा। दुनिया में तेज और सस्ता इंटरनेट उपलब्ध कराने के लिए स्पेस स्पेस एक्स जो है ये कदम उठा रहा है। स्पेस एक्स की स्थापना 2002 में की गई थी। इसका मुख्यालय कैलिफोर्निया अमेरिका में है। सीईओ और सीटीओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और चीफ टेक्निकल ऑफिसर हैं एलन मस्क।
जो कि हाल ही में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने थे, लेकिन फिर से ये पीछे हो गए हैं और जेफ बेजोस फिर से इनसे आगे हो गए हैं। तो एलन मस्क कुछ ही दिन के लिए दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने थे। इनकी एक और कंपनी है टेस्ला, जो कि इलेक्ट्रिक कार निर्माता कंपनी है टेस्ला, उसके भी ये सीईओ हैं। ठीक है, स्पेस एक्स के प्रेसिडेंट और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं ग्विन्ने शॉटवेल। अगला क्वेश्चन है, इक्यानवें इफ्फी 2021 समारोह में गोल्डन पिकॉक अवार्ड से किस फिल्म को सम्मानित किया गया? तो इक्यानवा इफ्फी समारोह का आयोजन जो है संपन्न हो चुका है। इसमें बहुत सारे पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, सबको हम लोग जानेंगे, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गोल्डन पिकॉक अवार्ड। तो ये किस फिल्म को मिला है? Into the darkness, option C सही उत्तर है। इसे गोल्डन पिकॉक अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। तो ये डेनमार्क की फिल्म है जिसके डायरेक्टर यानी निर्देशक हैं जोल बेंडर। और इसी समारोह में, इफ्फी समारोह में Indian personality of the year से सम्मानित किया गया भारतीय अभिनेता विश्वजीत चटर्जी को। ठीक है, इस पुरस्कार में समारोह में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया चेन नियन को साइलेंट फॉरेस्ट के लिए। बेस्ट मेल एक्टर का पुरस्कार दिया गया तुजू चुआन लिउ को साइलेंट फॉरेस्ट के लिए। बेस्ट फीमेल एक्टर का पुरस्कार दिया गया जोफिया स्टाफिज को I never cry के लिए। वहीं स्पेशल जूरी का पुरस्कार दिया गया फेब्रुआरी को, ये फिल्म का नाम है। इसका डायरेक्टर हैं कामेन कावलेव। तो इक्यानवे इफ्फी का आयोजन कहाँ पर किया गया था? गोवा में किया गया था। हर साल गोवा में ही, गोवा की राजधानी पणजी में इसका आयोजन किया जाता है और इस बार 16 से 24 जनवरी के बीच में इसका आयोजन किया गया था और इस बार इसमें कुल 224 फिल्मों का प्रदर्शन किया गया। इस फिल्म समारोह का फोकस देश कौन सा था? बांग्लादेश था। उद्घाटन फिल्म थी अनदर राउंड, इसका डायरेक्टर है थॉमस विंटरबर्ग और समापन फिल्म थी वाइफ ऑफ ए स्पाई, इसका डायरेक्टर है कियोशी कुरोसावा। 25 जनवरी 2021 को किस स्थान से भारत की नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल आकाश एनजी का सफल परीक्षण किया गया है? तो आकाश मिसाइल भारत में पहले से ही है, इसी का नई पीढ़ी का सफल परीक्षण किया गया है। कहाँ पर? चांदीपुर में। और चांदीपुर कहाँ पर है? ओडिशा में है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अब ये जो आकाश मिसाइल है नई पीढ़ी की, इसकी खासियत क्या है उस पर एक नज़र डालते हैं। ये मिसाइल सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और इस मिसाइल का निर्माण किया है डीआरडीओ ने, यानी defence research and development organisation ने। 750 किलोग्राम वजनी ये मिसाइल 19 फीट लंबा है और ये मिसाइल 60 किलोग्राम के भार वाले हथियारों को ले जा सकने में सक्षम है। इसकी मारक क्षमता है 40 से 60 किलोमीटर के बीच में और ये मिसाइल जो है 4321 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है। तो हाल ही में कहाँ पर परीक्षण किया गया? ओडिशा के चांदीपुर में।
हाल ही में किस राज्य ने पंख योजना को लॉन्च किया है? पंख योजना लॉन्च किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने। ऑप्शन डी सही उत्तर है। महिलाओं के लिए खास करके इस योजना को लॉन्च किया गया है। यहाँ पे पंख का फुल फॉर्म होगा प्रोटेक्शन, अवेयरनेस, न्यूट्रिशन, नॉलेज और हेल्थ। यानी ये जितनी भी चीज़ें हैं महिलाओं से संबंधित, इस पे ज़्यादा ध्यान देने के लिए इस योजना को लॉन्च किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने। और इस योजना को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत लॉन्च किया गया है। और इस अभियान का जो अवधि है ये एक साल है, यानी एक साल के लिए इस अभियान को लॉन्च किया गया है। मध्य प्रदेश की बात करें तो पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। कौन कौन से राज्य? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। इसका गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। जिलों की संख्या बावन है और तीन नए जिलों की घोषणा 2020 में ही की गई थी, चाचौड़ा, नागदा और मैहर। राजधानी भोपाल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्य न्यायाधीश हैं मोहम्मद रफीक। मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट जबलपुर में है। लोकसभा सीट उनतीस, राज्यसभा सीट ग्यारह, विधानसभा सीट दो सौ तीस है। राजकीय चिन्ह में राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी शाह बुलबुल, राजकीय वृक्ष बरगद, राजकीय फूल सफेद लिली, राजकीय फसल सोयाबीन, राजकीय खेल मलखम्ब। चारकुला तथा मटकी डांस यहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। Bandhavgarh national park, Kanha national park, Panna national park, Satpura national park, Van Vihar national park, Pench national park, Madhav national park, साथ साथ में डायनासोर नेशनल पार्क, ये सारे मध्य प्रदेश में हैं। इंदिरा सागर बांध, बारगी बांध, नर्मदा बांध तथा ओमकारेश्वर बांध नर्मदा नदी पर, गंगा सागर बांध, गांधी सागर बांध जो है ये चंबल नदी पर है। यहाँ की प्रमुख जनजातियां हैं लंबाडी, गोंड, मुरिया, बिशन हॉर्न तथा वैगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के most important current affair. Video पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। और जैसे कि मैंने बताया है कि जो पद्म पुरस्कार की घोषणा की गई है, मैं कोशिश कर रहा हूँ न्यूज़ चैनल पे डालने का, तो न्यूज़ चैनल से जल्दी जुड़ जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अब जानिए पिछले क्विज का आंसर। पहला क्वेश्चन था, डेविड मलपास निम्न में से किस संगठन के प्रेसिडेंट हैं? तो ये वर्ल्ड बैंक के वर्तमान समय में प्रेसिडेंट है। दूसरा क्वेश्चन था, तमिल निम्न में से किस देश की आधिकारिक भाषाओं में से एक है? तो सिंगापुर की आधिकारिक भाषाओं में से एक है तमिल। तमिल भारत की, भारत का जो राज्य है तमिलनाडु, तमिलनाडु का आधिकारिक भाषा है। श्रीलंका की भी आधिकारिक भाषाओं में से ये एक है और सिंगापुर के भी, ठीक है। अब चलिए आज का पहला क्विज है, हाल ही में वेद मेहता का निधन हो गया, वे एक प्रसिद्ध डैश थे। दूसरा क्वेश्चन है, इक्यानवे इफ्फी समारोह 2021 में किसे Indian personality of the year का विजेता घोषित किया गया? तो दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।